Hello students, good evening. Welcome to my YouTube channel the Educationist और मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त and your chemistry teacher arshad inam। और स्वागत है आप लोगों का आज इस क्लास ट्वेल्थ की chemistry क्लास में, जिसमें आज हम कवर करने वाले हैं चैप्टर नंबर थ्री electrochemistry. और इस पूरे चैप्टर को हम आ, कुछ पार्ट्स में देखेंगे। तो इस चैप्टर का ये फर्स्ट पार्ट रहेगा, तो वीडियो को स्किप ना करते हुए पूरी वीडियो को देखिएगा। और चलिए without wasting the time let's start. तो बेटा जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आपने इलेवेंथ क्लास के अंदर रिडॉक्स रिएक्शन पढ़ा। रिडॉक्स का मतलब होता है आपका रिडक्शन और ऑक्सीडेशन। रिडॉक्स आर ई डी का मतलब हो जाएगा यहाँ पे रिडक्शन और ओ एक्स का मतलब हो जाएगा reduction, oxidation. So when oxidation और रिडक्शन टेकिंग प्लेस साइमल्टेनियसली, तो उन रिएक्शंस को हम रिडॉक्स रिएक्शन कहते हैं। उसमें क्या होता है, एक सब्सटेंस ऑक्सीडाइज होता है और दूसरा सब्सटेंस रिड्यूस होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर एग्जांपल दिया हुआ है, इसमें जिंक यहाँ पर जिंक सल्फेट में ऑक्सीडाइज होगा और कॉपर यहाँ पर कॉपर सल्फेट कॉपर में रिड्यूस हो जाएगा। तो यही रिएक्शन हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो जब जिंक ऑक्साइड जिंक ऑक्सीडाइज होगा, कॉपर रिड्यूस होगा, तो वहाँ पर कुछ केमिकल एनर्जी जो होगी कन्वर्ट हो जाएगी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो उसी सेटअप को हम electrochemical cell भी कहते हैं, गैल्वेनिक सेल या वोल्टिक सेल कहते हैं। तो जो आपकी इस प्रोसेस के अंदर एनर्जी रिलीज़ होगी, उस एनर्जी को हम अपने कौन-कौन से अपरेटस रन कराने में यूज़ करा सकते हैं और क्या कुछ कैसे होता है, तो हम सब यहाँ पर देखने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप। तो ये पूरा का पूरा चैप्टर आपके रिडॉक्स कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। तो सबसे पहले हम डिफाइन करेंगे यहाँ पर electrochemistry. Electrochemistry is defined as that branch of the chemistry which deals with the relationship between electrical energy and chemical energy taking place in the redox reaction. Then how chemical energy produced in a redox, redox reaction and converted into electrical energy, और वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी कैसे हम यूज़ कर सकते हैं अपने नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस में। तो ये पूरा का पूरा क्या रिलेशन होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, केमिकल एनर्जी में, और उससे कैसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट होती है, उसको कैसे हम नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस में यूज़ कर सकते हैं, वो यही सब हम इस चैप्टर में देखने वाले हैं। तो बेसिकली आपका ये electrochemistry चैप्टर तीन पार्ट में डिवाइड है, electrolysis, इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस और electrochemical cell. तो ये तीन पोर्शन रहेंगे, तो हम यहाँ पर इसको देखेंगे। तो आज हम इसमें सिर्फ electrolysis और उसके बिहाफ पर कुछ चीज़ें हैं वो देखने वाले हैं। आइए जान लेते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ electrochemistry के बारे में। तो सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और एल्यूमिनियम, ये जितनी भी एक्टिव मेटल्स होती हैं उनको ऑब्टेन करना और इनसे सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्लोरीन और फ्लोरीन एटसेट्रा यूज़ करना, ऑब्टेन करना, तो ये सब इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड्स में ही आ जाते हैं। आपके बैटरी एंड सेल्स कैसे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं और कैसे हम उनको यूज़ कर सकते हैं। और सबसे मैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ये है कि जो भी आपकी सेंसरी सिग्नल्स आपकी सेल्स से ब्रेन में जाती हैं और ब्रेन से सेल्स में आती है, तो वो सब इलेक्ट्रोकेमिकल फिनोमिनन का ही ओरिजिन होता है। तो हमारी डेली लाइफ में ये बहुत यूज़फुल होती है electrochemistry. तो चलिए शुरू करते हैं आज की टॉपिक का हम वीडियो, जो कि है हमारा electrolysis. तो electrolysis दो वर्ड से मिलकर बना है यहाँ पर, इलेक्ट्रो मतलब इलेक्ट्रिसिटी, लाइसिस मतलब टूट जाना। तो electrolysis may be defined as a process of decomposition of an electrolyte by the passage of electricity through its aqueous solution और मोल्टन फ्यूज स्टेट। यानी कि electrolysis वो प्रोसेस होता है जिसमें हम किसी भी इलेक्ट्रोलाइट को, यानी कि किसी आयनिक कंपाउंड को डिकम्पोज करते हैं with the help of the passing electricity. तो ये पूरा का पूरा एपरेटस दिया हुआ है, इसको हम यूज़ करते हैं सभी electrolysis प्रोसेस में। उसमें एक बीकर होता है, उसमें इलेक्ट्रोलाइट भरा रहता है, जैसे कोई भी आयनिक कंपाउंड है, या तो उसका फ्यूज मोल्टन स्टेट होगी या उसका एक्वस सॉल्यूशन होगा। दो मेटालिक इलेक्ट्रोड लगे रहते हैं, पॉजिटिव पोल आपका एनोड कहलाएगा, नेगेटिव पोल आपका कैथोड कहलाएगा, और जो आपका सोर्स होगा और एमीटर यहाँ पर लगा रहता है। तो सबसे पहले उसके अंदर आयनाइजेशन होगा और फिर जो आपके आयंस होंगे इलेक्ट्रोलाइट्स के, वो अपोजिटली चार्ज इलेक्ट्रोड पर जाएंगे और वहाँ पर वो लिबरेट या डिपॉजिट हो जाएंगे। ठीक है, तो अब ये इसका प्रोसेस होता है। अब इसमें क्या मैकेनिज्म होता है मैं आपको बता देता हूँ। फॉर एग्जांपल हम बात करें सोडियम की, तो देख लीजिए सोडियम क्लोराइड पहले ये आयनाइज होगा इस तरीके से, two sodium ion plus two chloride ion. ये आपका पॉजिटिवली चार्ज है तो ये नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड पर जाएगा, यानी कि कैथोड पर, ये जाएगा आपका एनोड पर। ठीक है, अब एनोड और कैथोड पर अलग अलग रिएक्शंस होंगी। फॉर एग्जांपल हम बात कर लेते हैं एनोड पर कौन सी रिएक्शन होगी। एनोड पर आपके दो क्लोराइड आयन दो इलेक्ट्रॉन को लूज करके और क्लोरीन में कन्वर्ट हो जाएंगे, यानी कि ये एनोड पर लिबरेट हो जाएगी गैस। दूसरा, कैथोड पर आपके सोडियम आयन है वहाँ पर, तो वहाँ पर वो दो सोडियम आयन क्लोराइड आयन द्वारा दो डोनेटेड इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके सोडियम मेटल में डिपॉजिट हो जाएंगे कैथोड पर। तो बेसिकली यही होता है। मैं एक बार फिर बता देता हूँ, पहले इलेक्ट्रोलाइट का आयनाइजेशन होगा, जो आपके आयन्स होंगे वो अपोजिटली चार्ज इलेक्ट्रोड यानी कि कैथोड और एनोड पर जाएंगे, और कैथोड और एनोड पर अलग अलग रिएक्शन होगी। पहले एनोड पर इलेक्ट्रॉन्स का लिबरेशन होगा, वो इलेक्ट्रॉन कैथोड पर जाएंगे और जो भी वहाँ पर कैटायन है उसको द्वारा एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ डायग्राम में फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन दिया हुआ है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो ऐसे रहता है। तो ये सेटअप है यहाँ पर। ठीक है, चलिए हम प्राइमरी चेंजेस कौन-कौन से होते हैं और जो सेकेंडरी चेंजेस होते हैं वो हम साथ के साथ देखते हुए चलेंगे। सबसे पहले यहाँ पर उसने एग्जांपल लिया electrolysis of molten lead bromide. <clears throat> तो जब हम इलेक्ट्रोलाइज करते हैं लेड ब्रोमाइड का, तो लेड ब्रोमाइड का फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूँ, P B B R two. ऐसे सबसे पहले वो आयनाइज होगा P B two plus ion में और टू ब्रोमाइड आयन वहाँ पर लिबरेट होंगे। तो ये आपका जाएगा कैथोड पर और ये एनोड पर। यहाँ पीडीएफ में कुछ रिएक्शन दी हुई भी हैं, आप देख सकते हैं ये दी हुई है, मैं आपको यहीं से समझा देता हूँ। तो ओवरऑल जो आपकी रिएक्शन होगी वो ये होगी। और अगर उसका मैकेनिज्म देखें तो हम मैकेनिज्म देख सकते हैं। सबसे पहले आपके लेड और ब्रोमाइड आयन कैसे लिबरेट हुए मैंने आपको बता दिए हैं। तो सबसे पहले क्या होगा, एनोड पे है, ये ऊपर नीचे लिखा हुआ है, पहले आप एनोड वाले प्रोसेस को लीजिए। एनोड पर आपका जो ब्रोमाइड आयन है वो इलेक्ट्रॉन को लिबरेट करके फ्री रेडिकल बनाएंगे, दो फ्री रेडिकल मिलकर ब्रोमीन गैस लिबरेट कर देंगे। तो ये आपका प्राइमरी चेंज कह लीजिए इसको आप, इसको आप कह लीजिए रिडक्शन प्राइमरी चेंज। अब ये इलेक्ट्रॉन वायर से होते हुए दूसरी साइड जाएंगे जहाँ पर आपका कैथोड पर कैटायन है, वो इन इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करके आपका लेड में डिपॉजिट हो जाएंगे कैथोड पर। तो ओवरऑल आपका जो रिएक्शन रहेगा वो ये रहेगा, जब हम लेड ब्रोमाइड का electrolysis करते हैं तो कैथोड पर लेड मेटल और एनोड पर ब्रोमीन गैस लिबरेट हो जाती है। तो oxidation primary change, reduction primary change आप देख सकते हैं और सेकेंडरी चेंज आप भी देख सकते हैं। ठीक है, इसी तरह से हम बात करें electrolysis of molten sodium chloride, तो पहले सोडियम आयन और क्लोराइड आयन निकलेंगे और फिर वहाँ पर क्लोराइड आयन, मैंने आपको ऊपर भी बताया, क्लोराइड आयन इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेंगे और जो फ्री रेडिकल बनेंगे वो क्लोरीन गैस लिबरेट करेंगे। ये ऑक्सीडेशन का प्राइमरी चेंज है। और जब दो फ्री रेडिकल आपस में मिलकर गैस इवॉल्व करेंगे तो ये आपका सेकेंडरी चेंज हो जाएगा। ये जो इलेक्ट्रॉन्स क्लोराइड आयन ने निकाले हैं वो वायर से होते हुए कैथोड पर जाएंगे और सोडियम द्वारा एक्सेप्ट करके सोडियम मेटल में डिपॉजिट हो जाएंगे। तो ये आपका रिडक्शन प्राइमरी चेंज हो जाएगा। तो ओवरऑल रिएक्शन की अगर बात करें तो ओवरऑल रिएक्शन आपकी ये दी हुई है, जब दो सो, जब कोई सोडियम क्लोराइड का electrolysis करता है तो सोडियम मेटल कैथोड पर डिपॉजिट होती है और क्लोरीन गैस आपकी एनोड पर लिबरेट होगी। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और इसको कॉम्प्लिकेटेड बनाते हैं। एग्जाम्पल नंबर थर्ड में दिया हुआ है इसने electrolysis ऑफ एसिडुलेटेड वाटर, यानी कि जब वाटर, देखिए वाटर आपका एक बैड कंडक्टर होता है हीट और इलेक्ट्रिसिटी का, उसको गुड कंडक्टर बनाने के लिए हम कुछ उसमें आपका सल्फ्यूरिक एसिड की कुछ क्वांटिटी ऐड कर देते हैं। तो सबसे पहले क्या होगा, आयनाइजेशन होगा। वाटर एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है तो हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयन में लिबरेट हो जाएगा। सल्फ्यूरिक एसिड डाला है तो वो भी हाइड्रोजन आयन और सल्फेट आयन में आयनाइज हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हाइड्रोजन हाइड्रोजन ये तो सेम है और यहाँ पर एनोड पर दो आपके आयन्स होंगे, हाइड्रोक्साइड आयन और सल्फेट आयन। तो हाइड्रोजन तो आसानी के साथ लिबरेट हो जाएगा आपका कैथोड पर, देख सकते हैं यहाँ। लेकिन अब एनोड पर दो आयन्स हैं, उनके बीच में कंपटीशन रहेगा कि लिबरेशन किसका होगा, हाइड्रोक्साइड आयन और सल्फेट आयन का। तो उनके बीच कंपटीशन होने की वजह से जिस आयन का डिस्चार्ज पोटेंशियल लोअर होगा वो ही आपका वहाँ पर वर्क करेगा। ठीक है, जैसे हाइड्रोक्साइड आयन और सल्फेट आयन की बात करें तो हाइड्रोक्साइड आयन का चार्ज माइनस है और इसका माइनस टू है, तो हाइड्रोक्साइड आयन का डिस्चार्ज पोटेंशियल कम है। तो with the help of this given मैकेनिज्म वो वहाँ पर लिबरेट हो जाएंगे। जैसे हाइड्रोजन, पहले हाइड्रोक्साइड आयन इलेक्ट्रॉन को डोनेट करके हाइड्रोक्साइड आयन बनाएगा, ये ऑक्सीडेशन प्राइमरी चेंज हो गया, और बहुत सारे हाइड्रोक्साइड आयन मिलकर एच टू ओ और ऑक्सीजन बनाएंगे, ये सेकेंडरी चेंज हो गया। अब हाइड्रोक्साइड आयन ने जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट किए हैं वो वायर से होते हुए कैथोड पर जाएंगे, जहाँ पर वो हाइड्रोजन आयन द्वारा एक्सेप्ट करके फ्री रेडिकल बनाएंगे, ये रिडक्शन प्राइमरी चेंज होगा और दो आपके हाइड्रोजन फ्री रेडिकल मिलकर हाइड्रोजन गैस लिबरेट करेंगे, ये आपका रिडक्शन सेकेंडरी चेंज हो जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पर मेन चीज़ क्या है कि जब भी किसी इलेक्ट्रोड पर दो आयंस का कंपटीशन रहता है डिपोजिशन का या लिबरेशन का, तो वो आयन वहाँ पर लिबरेट हो या डिपॉजिट होता है जिसका डिस्चार्ज पोटेंशियल लोअर होगा। ठीक है, तो ये आपके electrolysis का पूरा प्रोसेस हो गया। अब electrolysis के अंदर आपने देखा कि वहाँ पर जो अमाउंट आपने करंट का पास किया और जितना भी अमाउंट लिबरेट होगा ग्राम में कैथोड्स पर या एनोड पर यानी कि इलेक्ट्रोड्स पर, तो उनके बीच रिलेशन निकाला माइकल फेराडे ने 1833 के अंदर और कुछ लॉज वहाँ पर पुट किए। दो लॉ थे, Faraday first law and second law. तो ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है। तो पहला लॉ ये है, first law of electrolysis. It states that the amount of chemical reaction and hence the mass of the substance deposited or liberated at any electrode is directly proportional to the quantity of electricity passed through the electrolyte solution या melt. तो जितनी भी इलेक्ट्रोलाइट इलेक्ट्रिसिटी हम इलेक्ट्रोलाइट के अंदर पास करेंगे तो उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा जितना भी मास सब्सटेंसेस का डिपॉजिट होगा। तो W प्रोपोर्शनल हो जाएगा Q, यहाँ पर W ग्राम में आपके सब्सटेंस का मास होगा और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इसके Q के यानी कि चार्ज के। तो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट लेंगे, Z यहाँ पर W is equal to Z Q हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर ये जो Z प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट लिया है इसको कहते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट। अब अगर ऐसे सेटअप में आ, उसने आई एम्पियर को आ, पास किया है टी सेकंड के लिए, तो आपका जो चार्ज है, जो आपकी इलेक्ट्रिसिटी है, वो Q is equal to हो जाएगी I is equal to two. तो इस Q की वैल्यू हम मेन इक्वेशन में रखेंगे तो आपका हो जाएगा W is equal to Z multiply I is equal to T। ठीक है, अब मान लीजिए टाइम यहाँ पर वन सेकेंड है और आपका एम्पियर भी वन है, वन एम्पियर है, तो जो आपका अमाउंट सब्सटेंस का डिपॉजिट या लिबरेटेड होगा वो इक्वल हो जाएगा इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट के। तो ये की कांस्टेंट है, इसकी डेफिनेशन अच्छे से याद कर लीजिएगा। Electrochemical equivalent of a substance may be defined as a mass of substance deposited when a current of 1 ampere, मैंने आपको ऊपर बताया अभी, for 1 second, a quantity of electricity equal to the 1 coulomb is passed। ठीक है, तो ये इसकी डेफिनेशन है, ये आपका फर्स्ट लॉ था। उसके बाद बात करते हैं सेकंड लॉ ऑफ electrolysis, ये थोड़ा सा अलग है।
अब तक हमारे पास सिर्फ एक ही सोल्यूशन के अंदर इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही थी, तो अगर हम एक सीरीज में जुड़े हुए दो सॉल्यूशंस के अंदर इलेक्ट्रिसिटी पास करें तो कितना कितना वहाँ पर मास डिपॉजिट होगा उसके बारे में इन्होंने बताया है। तो इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं, इसने क्या बताया है। When the same quantity of electricity is passed through solution of different electrolytes connected in a series, the masses of substance produced at the electrodes are directly proportional to their equivalent weight. For example, अगर हमने दिए गए डायग्राम के अकॉर्डिंग सिल्वर नाइट्रेट और कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन सीरीज में जोड़ा है और वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी पास की है, तो मान लीजिए अगर हम बात करें कैथोड की, तो कैथोड पर आपके सिल्वर और कॉपर डिपॉजिट होंगे, तो कितना मास उनका डिपॉजिट होगा ये डायरेक्टली बेस्ड रहता है उनके इक्विवेलेंट मास के, आप देख सकते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल सोडियम क्लोराइड है, तो सोडियम क्लोराइड एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन है, सोडियम और हाफ एक मॉलिक्यूल मिल जाएगा क्लोरीन का, तो क्लोरीन ने इलेक्ट्रॉन को यहाँ पर डोनेट किया और फ्री रेडिकल आपस में मिलकर क्लोरीन गैस लिबरेट कर दी, वो इलेक्ट्रॉन आपके एक्सेप्ट करेंगे सोडियम, तो सोडियम वहाँ पर डिपॉजिट हो जाएगा, है ना। इसका मतलब ये हो गया कि सोडियम एक मोल ऑफ सोडियम एक मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके डिपॉजिट होगा, या एक मोल ऑफ क्लोराइड आयन एक मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन को लूज करेंगे। इसी तरह से कॉपर का एक एटम दो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके डिपॉजिट होगा, क्योंकि इसके ऊपर दो पॉजिटिव चार्ज है। इसी तरह से एल्यूमिनियम आयन के ऊपर थ्री पॉजिटिव चार्ज है, तो एक मोल ऑफ एल्यूमिनियम एटम तीन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके वहाँ पर डिपॉजिट हो जाएगा। अब आपको इलेक्ट्रॉन का चार्ज भी पता है कितना होता है, minus one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कोलम्बस। इसको अगर हम मल्टीप्लाई करें एवोगैड्रो नंबर, यानी कि एक मोल इलेक्ट्रॉन में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, six point zero two two into ten की power twenty three multiply minus one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कोलम्बस, तो आपका आ जाएगा nine six four eight seven coulombs per mole. तो ये एक वैल्यू आई, यहाँ पर ये दिया हुआ भी है, इसको हम क्या कहते हैं, वन फैराडे कहते हैं। इसको हम न्यूमेरिकल्स में जब रखते हैं तो पूरा ऐसे नहीं रखते, हम छियानवे हज़ार पाँच सौ कोलम्बस पर मोल रख देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि सेकंड लॉ के हेल्प से उसने फैराडे में वैल्यू बताई कि फैराडे कितना होता है, एक फैराडे ninety six five hundred coulombs per mole के इक्वल होता है। अब इन्हीं चीज़ों को माइंड में रखते हुए हम कुछ न्यूमेरिकल्स को देखेंगे। फॉर एग्जांपल पहला न्यूमेरिकल है how much charge is required for the following reduction, number one, number two, number three. तो पहले के अंदर इसने कहा है कि एक मोल ऑफ एल्यूमिनियम आयन को एल्यूमिनियम में रिड्यूस करने के लिए कितना चार्ज रिक्वायर्ड होगा। तो पहले रिएक्शन देख लेते हैं। एल्यूमिनियम के ऊपर थ्री पॉजिटिव चार्ज होता है, तो उसको एल्यूमिनियम रिड्यूस होने के लिए तीन इलेक्ट्रॉन चाहिए, यानी कि एक मोल ऑफ एल्यूमिनियम आयन को एक मोल ऑफ एल्यूमिनियम में रिड्यूस होने के लिए तीन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो हम यानी कि तीन फेराडे कह सकते हैं। तो three into ninety six five hundred coulombs, तो आपका चार्ज आ जाएगा two lakh eighty nine thousand five hundred coulombs. Second वाले की बात करें तो एक mole of cupric ion to कॉपर आयन, तो उसके ऊपर टू पॉजिटिव चार्ज होता है तो दो मोल इलेक्ट्रॉन रिक्वायर्ड होंगे, तो दो फैराडे हो जाएगा। दो फैराडे को हम two multiply nine six five hundred कर देंगे तो ये आपका आंसर आ जाएगा। तीसरा देखते हैं मैग्नीज ऑक्साइड आयन को मैग्नीज में कन्वर्ट करने के लिए, तो पाँच इलेक्ट्रॉन रिक्वायर्ड होंगे मैग्नीज आयन को M N two plus ion में रिड्यूस होने के लिए, तो यानी कि पाँच फैराडे इलेक्ट्रिसिटी चाह रही है तो फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो four lakh eight two hundred five hundred coulombs charge आ जाएगा। तो बहुत सीधे सीधे है, आसानी के साथ ही हो जाएंगे। उसके बाद हम सेकंड प्रॉब्लम लेंगे, calculate the charge in coulombs required for oxidation of number one two mole of H two O to oxygen और one mole of ferrous oxide to ferric oxide. तो पहले वाला देखते हैं, देखिए एक मोल का जान लेते हैं पहले। तो एक मोल ऑफ एच टू ओ के अंदर अगर हम देखें तो एक मॉलिक्यूल, एक मोल ऑफ मॉलिक्यूल मिलेगा हाइड्रोजन और आधा मोल मिलेगा आपका ऑक्सीजन का। तो यहाँ पर ऑक्सीजन ने दो इलेक्ट्रॉन को रिड्यू लूज किया और हाइड्रोजन ने दो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट किया। तो हम देख सकते हैं कि इसमें दो इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व हैं। तो एक मोल ऑफ एच टू ओ को रिड्यूस करके ऑक्सीजन में कन्वर्ट करने के लिए दो इलेक्ट दो फैराडे चाहिए और दो मोल ऑफ एच टू ओ के लिए चार फैराडे चाहिए। तो हम चार से मल्टीप्लाई कर देंगे फैराडे कांस्टेंट को, तो three lakh eighty six thousand coulombs आ जाएगा। ठीक है, दूसरा पार्ट देखते हैं। उसने कहा है कि एक मोल ऑफ फेरस ऑक्साइड को एक मोल ऑफ फेरिक ऑक्साइड में कन्वर्ट करने के लिए, तो ये एक रिएक्शन दी हुई है। अब यहाँ पर फेरस के अंदर प्लस टू चार्ज होता है, फेरिक के अंदर प्लस थ्री होता है, तो इसको एक मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को लूज करना होगा, तो यानी कि एक फेराडे एक फेराडे की वैल्यू यहाँ पर दी हुई है। ठीक है, तो कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। बाकी ये तीसरी प्रॉब्लम दी हुई है, इसको आप अपने हिसाब से देखिएगा। और बाकी दूसरे न्यूमेरिकल्स भी दिए हुए हैं, इनके आंसर्स भी दिए हुए हैं, आप अच्छे से इनको, प्रॉब्लम नंबर फोर है और आपकी प्रॉब्लम फाइव है, तो ये सब आंसर्स यहाँ पर दिए हुए हैं, इनको देखकर आप अच्छे से उनको सॉल्व कर लीजिएगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आए तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में करके बता भी सकते हैं। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसको लाइक करें, अपने क्लासमेट्स के साथ इसको शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको फ्यूचर में आने वाली जितने भी वीडियोस हैं chemistry की ट्यूटोरियल ट्यूटोरियल वीडियोस, उनके नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएं। और इसके अलावा class 12 की जितनी भी chemistry क्लासेस की ट्यूटोरियल वीडियोस हैं उनकी एक सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई हुई है, आप उनको वहाँ से देख लीजिएगा। उम्मीद है आपको पसंद में आएंगे। और इसके अलावा अगर आपको कोई क्वेरी है या क्वेश्चन है या कोई भी कंफ्यूजन है related to the today's videos topic, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। So now this is your host and dost and your chemistry teacher Arshad Inam taking signing off. Thank you and have a nice day. Thank you all.